ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮੋ ਬੁੱਧਾਏ। ਜੰਮੂ ਨਿਵਾਸੀ साथियों, अस्सलाम वालेकुम साथियों। Voice Of Manavta news channel चलाते हैं हम और तकरीबन पूरे विश्व में ध्यान रखते हैं कि कहाँ पर क्या हो रहा है। अभी अभी आप सभी जानते होंगे शायद कि लोकतंत्र, भारत को लोकतंत्र कहा जाता है कि लोकतंत्र सबसे बड़ा डेमोक्रेसी डेमोक्रेट देश है। लेकिन हम जो देख रहे हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर आज भारत का जो नाम है वो लोकतंत्र जो डेमोक्रेटिक जो देश है उससे बाहर निकाल दिया गया है। और ये भारत के अंदर क्यों ऐसा हुआ है और ये भारत जो है क्यों इसमें मतलब इस श्रेणी से बाहर निकाल दिया गया है, इसके पीछे मेरा अपना मानना ऐसा है कि हम देख रहे हैं कि पूरे भारत में, पूरे वर्ल्ड के अंदर जो लोकतंत्र की धज्जियाँ उड़ा रखी है भारत ने आज की डेट में। किसानों के ऊपर जो चल रहा है वो आप सभी जानते हैं, जो भारत में जो चल रहा है, मुसलमानों के ऊपर जो चल रहा है वो कौन नहीं जानता कि मॉब लिंचिंग किसी साथ में हो रहा है, क्या हो रहा है भारत में। तो क्या मतलब जो जो चल रहा है सारा कुछ ये ये सिर्फ मेरा अपना ऐसा मानना है कि इसके पीछे ब्राह्मणों का हाथ मैं मानता हूँ, क्योंकि इनकी उनकी नाकामी की वजह से आज भारत जो है लोकतंत्र देश से मतलब बाहर निकाल दिया। जितने लोकतंत्र देश में जो आते हैं सारे सारे देश <clears throat> इनकी वजह से, ब्राह्मणों की वजह से भारत को जो है लोकतंत्र कंट्री मतलब श्रेणी से बाहर निकाल दिया है, क्योंकि इन्होंने जो षड्यंत्र करके जो कब्जा करना चाहते हैं पूरे भारत के ऊपर ही हैं, और इन्होंने सभी को गुलाम बनाना चाहते हैं। उसमें सोचते हैं कि किसी को मार करके, किसी को बोलती बंद करके के मतलब ये चाहते हैं कि उसको मतलब नीचे गिरा करके खुद का राज स्थापित करना चाहते हैं। लेकिन वो ज़माने चले गए जब ऐसा होते थे, लेकिन अभी जो है वो ज़माने निकल गए। अभी क्या होगा आने वाले वक्त में तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इतना है कि मतलब इनका जो राज है, जो ये करना चाहते हैं भारत में, जो हिंदुत्व का राज बता बनाना चाहते हैं, हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, वो तो इनका सपना कभी पूरा नहीं होगा, क्योंकि जिस मकसद से लेके चले हैं राज को, वो तो अभी कौन किसी के गुलाम बनाना बनना चाहता है इस दुनिया के अंदर। कोई ये गुलाम बनाना चाहते हैं दूसरों को, और दूसरों को दूसरे जो है वो गुलाम बनाने वाला सिस्टम चलेगा है। लेकिन भारत जो है, भारत इनकी वजह से आज एक लोकतंत्र श्रेणी से नीचे गिरा दिया गया है, क्योंकि इन लोगों ने मुसलमानों के साथ में क्या किया है आप सभी जानते हैं। मुसलमानों के ऊपर मॉब लिंचिंग हो रही है और किसी न किसी तरीके से कोई गाय के नाम से मार देता है किसी को। और जो किसानों के जो जो किसानों के जो चल रहा है, किसान जो है बहुत मतलब तकरीबन सौ दिन से भी ज़्यादा हो गए जो वो चल रहा है किसान आंदोलन, उसमें जो है ये लोग जो है कभी भी उनको मतलब कितना परेशान करते हैं, आप सभी जानते हैं। और ये मेरा जो अकाउंट है, मुझे ऐसा लग रहा है ये हैक कर लिया गया है, क्योंकि इसमें आ, इसमें बहुत सारे जो है ना नोटेशन नहीं जाती लोगों के पास में कि हम क्या बोल रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। तो इसमें जो है इसमें लग रहा है कि शैतानों द्वारा कुछ ना कुछ छेड़खानी कर रही करी गई है। तो आज जो भारत का नाम जो है पूरे विश्व के अंदर से इन्होंने ब्राह्मणों की वजह से पूरा भारत में पूरे विश्व के अंदर ये नाम खराब कर दिया गया, क्योंकि ये जो षड्यंत्रकारी लोग हैं इन्होंने कभी दूसरे का भला चाहते ही नहीं हैं, और जो दूसरे का भला नहीं चाहते ये तो ये इनका सिस्टम इनका करेक्टर ऐसा है कि या तो किसी गले को पकड़ते हैं या किसी का पैर पकड़ते हैं। ऐसा गोरे ने किसी ने करेक्टर इनका लिखा था। तो ऐसा जो है ऐसे लोग जो है ना इनको कुछ नहीं हो सकता। ये तो जो दूसरों के टुकड़ों पर पड़ने वाले लोग होते हैं वह कभी भी जो ईमानदार और सच्चे नहीं हो सकते, और जो सच्चे और ईमानदार नहीं होते उनकी वजह से देश कभी आगे नहीं बढ़ता, क्योंकि उनकी वजह जब उनके हाथ में जब पावर होती है उनको जो मतलब उनके हाथ में पावर जब होती है तो वो दूसरों का नुकसान बहुत ज़्यादा करते हैं, फ़ायदा कम बहुत कम करते हैं। जैसे भारत में देखते हैं कि भारत वालों के लिए, ये भारतवासियों के लिए एक रुपया नहीं खर्च करेंगे, लेकिन उनको बर्बाद करने के लिए एक करोड़ नहीं दस करोड़ भी खर्च कर देंगे, ऐसा इनके हालात हैं। तो ये जो है ये चल रहा सारा कुछ इनकी वजह से हुआ। जब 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 भारत में बस सच्चाई का राज कायम होगा, इसको बेगमपुरा राज कहते हैं, खालसा राज कहते हैं या सच्चाई का राज कहते हैं, तभी भारत में शांति आएगी, नहीं तो ऐसे बिल्कुल नहीं आएगी। ये हम गारंटी के साथ कहते हैं। उसकी राज की हमने तैयारी कर ली है और बहुत जल्दी बेगमपुरा राष्ट्र जो है उर्फ सच्चे लोगों का राष्ट्र का नींव रख नींव रख दी हमने। नींव तो संत रविदास जी ने रख दी थी पहले से ही, नहीं तो नींव तो इसकी संत रविदास जी ने रख दी थी, अब उस पर उसारी करनी बाकी है। बस आप लोगों का साथ चाहिए और बस इसमें हमें जो है इसमें बहुत जल्दी इसमें भारत के अंदर एक भारत को ऐसा डेमोक्रेटेड देश दोबारा फिर इसको हमें खड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि इन लोगों ने जो शरीर ने गिरा दिया उसको, अभी हम इसका क्या करने वाले हैं या तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अब इतना इतना जानते हैं कि जो भारत में मूल निवासी जो है, भारत के जो मूल निवासी उस बात को थोड़ा समझे कि जो ब्राह्मणों की वजह से आज देश का जो नाम है शरण उस शरण से बाहर निकाल दिया है डेमोक्रेसी। अभी हम जो चाहते हैं कि भारत को जो है एक ऐसा राज बनाना चाहते हैं जिसको खालसा राज, बेगमपुरा राज, जिसको सच्चाई का राज कहते हैं, तो उसमें हम एक इनका जो राज है इसको ध्वस्त करेंगे और वहाँ पर जात पात का नामो निशान नहीं है, जात पात का नामो निशान ख़त्म कर देंगे वहाँ उस राज में, और वहाँ पर सिर्फ धर्म तो होंगे और अपनी मर्जी से जी सकेंगे, ऐसा राज कायम करेंगे। तो ये इनकी वजह से। हाँ, एक बहुत बात बताना चाहते हैं आप सभी को, हम हर हर प्रोग्राम में बोलते हैं कि विद इन दस साल के अंदर अंदर इस भारत को हम ऐसा बनाएंगे, भारत को कि जो मतलब दस साल के अंदर अंदर जो विदेश के जो लोग हैं वो भारत के अंदर काम करने के लिए आएँगे, भारत के अंदर काम आने के लिए आएँगे, ऐसी इतने इतने डबल इतने डबल कंट्री को इसको बड़े लेवल पर लेके जाएँगे। लेकिन इससे जब जब लेके जाएँगे, जब आप लोगों का साथ चाहिए हमें, और यहाँ सबको नौकरी, सबको मतलब सब कुछ मिलेगा तो ये सिर्फ़ हमें आप लोगों का साथ चाहिए, आप लोग ही इसको कंट्री को तब्दील कर रहे हैं। और भारतवासियों के अंदर इतनी हिम्मत है, ये दस साल के अंदर अंदर इसको बदल देंगे तो जब तक ब्राह्मणों के हाथ में मैं ब्राह्मणों को क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इसके पीछे जो चारा सारा कुछ षड्यंत्र चल रहा है, वो ब्राह्मणों का ही चल रहा है, और किसी का ब्राह्मण जो है ना, वैश्य के ऊपर है, और जो जो क्षत्रिय इनके ऊपर गुलाम, इनको गुलाम बना कर रखते हैं, ये सारा काम उनसे कराते हैं। तो इनकी वजह से आज पूरे पूरे वर्ल्ड के अंदर नाक कट गई है भारत की। इनकी निकम, नाकामी की वजह से, निकम्मों की वजह से पूरे भारत के नाक कट गए। तो इसमें आप लोग ही इसको बचा सकते हैं। तो भारत के जो मूल निवासी जिनको S T S C O B C के लोग कहते हैं, और सिख, लिंगायत, जैन जो भी हैं, ये सभी के सभी मुसलमान, ईसाई, जैन, ये मतलब मुसलमान जो ईसाई हैं, बौद्ध हैं, सभी इकट्ठे होकर के उसको बनाएँगे। तो thank you जिन्होंने कमेंट की और जो उम्मीद करते हैं आप सभी के सभी इसमें जो है हमारा साथ देंगे और भारत को एक सोने का, भारत को हम सब मिलकर एक सोने का बाज बनाएँगे, जहाँ पर भारत में कोई विदेशी परिंदा पैर न फड़फड़ा सके, ऐसा राज कायम करेंगे जो हज़ारों सालों तक ये राज ऐसा होगा जो भारत के, भारतवासियों को क्या विदेश वालों को भी सुख शांति पहुंचाएगा और दूसरे देशों को भी सुख शांति देगा, ऐसा देश काम करेंगे। तो thank you सबका जिन्होंने कमेंट किए। उम्मीद करते हैं आप सभी के सभी सच्चे राज की तरफ़ कदम बढ़ाएँ। अपने राज को अपने, ये गुरु गोबिंद सिंह जी कहते हैं इस बारे में कि कोऊ किसी को राज न दे है, जो भी ले है निज बल से ले है। कि निज बल का मतलब होता है ताकत, अपनी ताकत को इस्तेमाल करेंगे। और जो है कहते हैं तो <clears throat> वो ये भी कहते हैं कि राज बिना न धर्म पर चले है, धर्म बिना सब दल मल है। धर्म का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ जो ब्राह्मण वाला धर्म वो धर्म नहीं है। धर्म होता है सच्चाई और ईमानदारी। ईमानदारी और सच्चाई ही धर्म है और झूठ और बेईमानी अधर्म है। तो हम चाहते हैं कि आप सभी के सभी इसमें हमारा साथ दें और विद इन दस साल के अंदर अंदर इसको ऐसा भारत को बनाएँगे कि चमकता हुआ भारत होगा और सोने का बाज बनाएँगे इसको भारत को। सोने की चिड़िया नहीं, सोने की चिड़िया तो कोई भी उड़ा के ले जाता है, कोई खा लेता है उसको, तो सोने का बाज बनाएँगे ताकि कोई विदेशी परिंदा पैर न फड़फड़ा सके, ऐसा काम करेंगे। तो thank you सबका जिन्होंने कमेंट किए और उम्मीद करते हैं आप सभी के सभी हमारा साथ देंगे। <clears throat> तो इसमें आप लोगों की वजह से ही बना पाएँगे इसको। और आप लोग हमारा साथ दें इसमें, क्योंकि भारत को हम चाहते हैं कि इन्हें बदमाशों के हाथों से छुड़ा करके आप लोगों के हाथ पर आज सत्ता आ जाए तो इतना चाहते हैं बस, आप सभी के सभी हमारा साथ दें। बस मैं अपने अपने मन की बात क्या करना चाहता हूँ कि यहाँ पर प्रधानमंत्री के कुर्सी तक पहुँचना चाहते हैं हम। और जिस दिन प्रधानमंत्री कुर्सी के ऊपर बैठेंगे तो उस दिन यहाँ पर जात पात का नाम निशान ख़त्म कर देंगे ऊपर से लेकर नीचे तक। और धर्म तो होंगे, बस जात पात नहीं होगी, प्यार होगा, नफरत नहीं होगी, और इंसान होंगे, शैतान नहीं होंगे, इतना काम करेंगे। Thank you सबका, सत श्री अकाल, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु अस्सलाम वालेकुम, जय जय।